हेलो स्टूडेंट, लास्ट वीडियो में हम लोग WORKSHEET 1 कंप्लीट किए थे। आज हम लोग WORKSHEET 2 कंप्लीट करेंगे। WORKSHEET 2 में फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, find the cube root of the following by prime factorisation. अब हम लोग को इसमें क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसका क्यूब रूट फाइंड करना है। क्यूब में क्या करना है, थ्री थ्री का पेयर बनाना है। तो पहले इसको प्राइम फैक्टर मेथड से इसका क्यूब रूट निकालेंगे। देखो कैसे करेंगे। प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड क्या है, इसमें एलसीएम फाइंड करते हैं। एलसीएम फाइंड किए तो क्या आ रहा है, एलसीएम स्टेप्स निकालेंगे, आप लोग आता होगा एलसीएम फाइंड करने। अब इसमें देखिए एलसीएम निकाले, टू टू ज़ा फोर, टू टू नाइन ज़ा एटीन, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। फिर टू से करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू एट ज़ा सिक्सटीन। ऐसे कि अब, अब इसमें क्या करना है, थ्री थ्री का हम लोग को पेयर बनाना है। क्यूब है इसलिए थ्री का पेयर बनाएंगे। अब थ्री का पेयर बनाते हैं, वन टू थ्री, ठीक है। ये तीनों पेयर कंप्लीट हो गया, कोई भी नंबर लेफ्ट आउट नहीं है जिसका पेयर ना बना हो। तो अब जब थ्री का पेयर बनाते हैं फिर उसको सिंगल लिखते हैं। टू है टू लिख दिए, थ्री का पेयर बना थ्री इंटू थ्री, अब मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स थ्री जा eighteen, five thousand eight hundred thirty two का क्यूब रूट क्या होगा, एटीन। एटीन का ये क्या है, परफेक्ट क्यूब रूट। अब इसी टाइप से सेकंड नंबर सॉल्व करेंगे। सेकंड नंबर क्या है, one thousand seven hundred twenty eight. अब इसका एलसीएम फाइंड किया, फिर इसमें भी पेयर बनाएंगे, थ्री का पेयर बनेगा, वन टू थ्री, ठीक है। अब क्या लिखेंगे, two into two into three लिख लिए, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो cube root of one thousand seven hundred twenty eight, ये किसका परफेक्ट क्यूब है, ट्वेल्व का। तो आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। बस इसी टाइप से प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में सॉल्व करना है। नेक्स्ट है ट्वेंटी क्या, टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड। अब टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड के निकालेंगे, ठीक है। अब इसका पहले क्या करना है, पहले एलसीएम फाइंड करेंगे, फिर नेक्स्ट स्टेप में थ्री थ्री का पेयर बनाएंगे। पहले पेयर बनाते हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब इस नंबर को लिखेंगे, टू हो गया, two three five, two two जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी। तो ये, ये किसका परफेक्ट क्यूब है, सिक्सटी का, तो इस सिक्सटी हो गया आंसर। अब फोर्थ नंबर क्या है, twenty one thousand nine hundred fifty two, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं।
अब इसका पहले एलसीएम फाइंड किया, ठीक है? अब पेयर बनाएँगे। वन टू थ्री अब देखो यहाँ पे सिंगल सिंगल टाइम फिर इसको लिखना है। टू टू जा फोर फोर सेवन जा twenty eight twenty one thousand nine hundred fifty fifty two किसका परफेक्ट क्यूब है? ट्वेंटी एट का। इसी टाइप से किसी भी क्वेश्चन को हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में इस टाइप से सॉल्व करेंगे। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या है? Find the cube root of the following integers अब देखो यहाँ पे नेगेटिव नंबर है। अब इस नेगेटिव नंबर का क्यूब रूट फाइंड करना है। इजी है। अभी जैसे हम लोग फ़र्स्ट नंबर में क्यूब रूट फाइंड किए थे एज it is he find करेंगे। लेकिन find the cube root of following integer बोले। इंटीजर नेगेटिव नंबर है क्योंकि नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर है। तो नेगेटिव का हम लोग रूल क्या स्टडी किए थे? यहाँ पे क्या पढ़े थे? The cube of a negative number is always negative किसी भी नंबर, कोई नंबर अगर नेगेटिव है तो उसका क्यूब भी क्या होगा? नेगेटिव में ही इसका आंसर आएगा। तो यहाँ पे WORKSHEET टू WORKSHEET टू में ये किसमें नेगेटिव नंबर है? तो इसका भी जब हम लोग क्यूब फाइंड करेंगे तो वो क्या होगा? नेगेटिव। अब देखो कैसे फाइंड करेंगे। पहले एलसीएम फाइंड करेंगे, ठीक है? एलसीएम फाइंड किए, फिर इसके बाद क्या करना है नेक्स्ट स्टेप में? थ्री थ्री का हम लोग को पेयर बनाना है। तो अब पेयर बनाते हैं। वन टू थ्री, ठीक है? यहाँ पे टू होगा। हो गया कंप्लीट। अब हम लोग इसमें क्या करेंगे? थ्री का पेयर बन गया। पेयर बनाने के बाद क्या करते हैं? मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे हम लोग पेयर बनाए वन टू थ्री, ये ये क्या है? नेक्स्ट। अब इसको हम लोग सिंगल सिंगल टर्म में लिखे two into two into three, two two जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये क्या हो जाएगा? Minus twelve. Cube root of minus one thousand seven hundred twenty का आंसर क्या होगा? माइनस ट्वेल्व, ठीक है? अब next question number two solve करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? Minus twenty seven lakh forty four thousand. अब इसका हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से पहले सॉल्व करेंगे। सॉल्व किए, ठीक है? अब इसका क्या करना है? नेक्स्ट स्टेप में थ्री थ्री का पेयर बनाना है, तो पेयर बना लेते हैं, ठीक है? One two three four, four pair बन रहा है। अब इसको सिंगल सिंगल टर्म में लिखेंगे, ठीक है? One two into five into seven, ठीक है? यहाँ पे भी ऐसे पेयर बना सकते हैं।
अब इसको लिखे, अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। टू टू जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन जा one hundred forty. Negative term है इसलिए आंसर भी नेगेटिव आएगा। So answer is minus one forty. ठीक है, अब देखो नेक्स्ट नंबर क्या है, third number minus four lakh seventy four thousand five hundred fifty two. अब इसका हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व किए, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इसका पेयर बनाना है। वन टू थ्री, पेयर बन गया, वन टू थ्री। पेयर बनाने के बाद क्या करना है, सिंगल सिंगल टर्म में लिखना है, one two into three into thirty, ठीक है। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स थ्री जा या थर्टीन जा या फिर थर्टीन सिक्स जा, थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट, तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस सेवेंटी एट, ठीक है। लास्ट है fourth number five thousand eight hundred thirty two. अब इसका हम लोग एलसीएम फाइंड करेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से, क्या होगा आंसर। देखो यहाँ पे सॉल्व किए हैं रफ में, पेयर बन रहा है वन टू थ्री। अब इसको सिंगल सिंगल टर्म में लिखेंगे, two into three into three, two three जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, आंसर क्या आएगा माइनस एटीन, ठीक है। देखो वही आंसर आया माइनस एटीन। पहले से पेयर बना दिए, इसका सिंगल टर्म में लिखेंगे फिर मल्टीप्लाई किए तो हम लोग को आंसर मिल जाएगा, ठीक है। क्यूब रूट हो गया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड नंबर है इवेलुएट। अब इसको हम लोग को सिंग-, सिंपल फॉर्म में इसको सॉल्व करना है। अब ये क्वेश्चन क्या है, क्यूब रूट के फॉर्म में है। अब इसको हम लोग को ईजीएस्ट फॉर्म में, सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। क्या है, cube root eight into one hundred twenty five. इसको हम लोग टू टाइप से सॉल्व कर सकते हैं, या तो इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करें उसके बाद प्राइम फैक्टर निकालें, या फिर सिंगल सिंगल इसका प्राइम फैक्टर निकाल के सॉल्व करें। तो देखो कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। एट है, एट किसका क्यूब है, two into two into two, two two जा फोर, फोर टू जा eight, two cube is equal to क्या हो गया एट। तो एट को हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं, two cube one hundred twenty five, ये किसका क्यूब है, five into five into five, five five जा twenty five, twenty five five जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं फाइव क्यूब, ठीक है, लिख दिए। अब क्या है, दोनों का हमारा क्या एक्सपोनेंट इक्वल है, जब एक्सपोनेंट इक्वल होता है तो हम लोग ब्रैकेट यूज़ करके इसको होल क्यूब लिख सकते हैं, लिख लिए। अब क्या है, हम लोग को मालूम है जैसे स्क्वायर रूट में क्या करते थे, अगर कोई भी नंबर क्या है ए, ठीक है। अगर इसका क्या है, एक्सपोनेंट स्क्वायर है तो स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाता था, तो एज it is इसमें भी करेंगे। इसका ये रूट क्या है, स्क्वायर रूट नहीं है, ये क्या है, क्यूब रूट है, तो इसका ये क्यूब और ये क्यूब कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ क्या बचा है, ये क्यूब रूट और क्यूब कैंसिल हो गया, तो यहाँ क्या बचा, टू इंटू फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई किए, फाइव टू जा टेन, तो आंसर क्या आ जाएगा, टेन, ठीक है। अब देखो सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है, cube root of three thousand three hundred seventy five into negative seven hundred twenty nine. अब इसको भी इसी टाइप से सॉल्व कर लेते हैं। पहले क्या करेंगे, three thousand three hundred seventy five का हम लोग एलसीएम या फिर प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व करेंगे, कर लेते हैं three thousand three hundred seventy five, ठीक है। लास्ट में क्या है यहाँ पे फाइव है, पहले ऐड करते हैं three plus three six, six plus seven thirteen, thirteen plus five eighteen, three से होगा डिवाइड, थ्री से करते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। फिर ये थ्री से होगा, five plus two seven, seven plus two nine, three से होगा डिवाइड, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। अब ये देखो क्या आ रहा है, five plus seven twelve, twelve plus three fifteen, फिर ये थ्री से डिवाइड होगा, थ्री से कर देते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब क्या आ रहा है, five plus two seven, seven plus one eight, three से नहीं होगा, लास्ट डिजिट क्या है फाइव, तो इसका मतलब ये किससे डिवाइड होगा, फाइव से, तो फाइव से कर देते हैं, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा फिफ्टीन, फिर से फाइव से होगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव। अब ये देखो ये पेयर बन रहा है थ्री थ्री का, तो यहाँ लिख दिया थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किए। अब इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं three cube into five cube, इसी फॉर्म में यहाँ कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं three into five whole cube, इस फॉर्म में लिखे, ठीक है। तो ये क्यूब और यहाँ पे जो ये रूट क्यूब लगा, ये दोनों कैंसिल हो गए, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, ओनली फिफ्टीन, ये कंप्लीट हो गया। अब देखो नेक्स्ट में क्या है, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन का प्राइम फैक्टर फाइंड कर लेते हैं, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, ठीक है। इसको हम लोग थ्री से करेंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री से जाएगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री वन जा थ्री, फिर थ्री जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री। अब पेयर बनाते हैं, वन टू थ्री, थ्री का टू पेयर बन रहे हैं, ठीक है। अब इसको क्या लिखे, three cube into three cube, फिर इसको नेक्स्ट स्टेप में ये लिख लिए, नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, ये होल क्यूब हो जाएगा, ठीक है। ये क्यूब और ये क्यूब कैंसिल हो गया, ठीक है, दोनों का क्यूब क्यूब कैंसिल हो गया। तो अब क्या यहाँ पे लेफ्ट आउट है, फिफ्टीन इंटू थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है? फिफ्टीन नाइन जा one hundred thirty five. Number negative में था, इसलिए नेगेटिव में आंसर आया। क्या हो जाएगा? One hundred thirty five answer, ठीक है? अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री लास्ट में क्या था? Cube root four cube into five cube, easy है। इसमें पहले क्या करेंगे? होल क्यूब के फॉर्म में लिख लेते हैं इसको। क्या किया अब इसको? होल क्यूब लिखे, क्यूब और क्यूब रूट कैंसिल हो गया। तो ये क्या बच, किस फॉर्म में लिखे? फोर इंटू फाइव, अब मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ट्वेंटी, ठीक है। अब question number four, three complete हो गया। अब question number four, find the cube root of the following rational number. अब हम लोग को रैशनल नंबर का क्यूब रूट फाइंड करना है, ठीक है। इसमें भी क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से पहले फैक्टर फाइंड करेंगे, उसके बाद इसका क्या करेंगे, ग्रुप बनाएंगे थ्री थ्री का पेयर, और फिर सिंगल फॉर्म में लिख के मल्टीप्लाई करेंगे। देखो कैसे करना है। Four thousand nine hundred thirteen, पहले इसका प्राइम फैक्टर फाइंड करेंगे, ठीक है। फाइंड किए, क्या आ रहा है, seventeen into seventeen into seventeen, तो इसके प्लेस में लिख दिए। अब इसके बाद क्या है, three thousand three hundred seventy five, इसका भी हम लोग क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में रफ एरिया में इसको आप लोग फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। फाइंड किया, पेयर बनाएंगे, फाइव एंड थ्री का पेयर बन रहा है, ठीक है, ये लिख लिए। अब क्या हो गया, हम लोग को इसको क्या बोला, क्यूब रूट फाइंड करने। क्यूब रूट फाइंड करने के लिए यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा हम लोग को, क्यूब का साइन, ठीक है, क्यूब रूट का साइन लगा लिए। अब ये क्या है, सेवनटीन इंटू सेवनटीन, इसको इस फॉर्म में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, सेवनटीन क्यूब, ये भी क्या हो गया, five cube and three cube. Cube का क्या होता है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, इसको हम लोग इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, सेवनटीन क्यूब है, ये देखो इसको five into three whole cube, ठीक है, क्यूब के फॉर्म में लिख लिए। अब इसको नेक्स्ट स्टेप में ऐसे भी लिख सकते हैं, seventeen upon fifteen, five three जा फिफ्टीन होल क्यूब, ठीक है, सिंगल है, इसको होल क्यूब में लिख दिए। क्या आ जाएगा, रूट क्यूब और क्यूब कैंसिल, तो क्या बचा हमारे पास, सेवनटीन अपॉन फिफ्टीन, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेवनटीन अपॉन फिफ्टीन। ऐसे सिंगल फॉर्म में इसको सॉल्व करते जाना है। अब देखो नेक्स्ट क्या है, minus five by five hundred twelve upon three hundred forty three. इसका भी हम लोग पहले क्या करेंगे, एलसीएम फाइंड करेंगे, ठीक है। एलसीएम फाइंड किया तो क्या आ रहा है हमारा, इतना। अब इसका हम लोग थ्री थ्री का पहले पेयर बनाते हैं, ये बन गया थ्री का pair, one two three, one two three, ठीक है। अब इसको क्यूब के फॉर्म में लिख दिए, two cube three two cube two cube upon seven cube. अब इसको होल क्यूब के फॉर्म में लिखिए, ये क्या हो गया, two into two into two whole cube और ये सेवन, ठीक है।
अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर दिए, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, ठीक है, एट अपॉन सेवन, क्यूब और क्यूब कैंसिल हो गया, माइनस तो है, एट अपॉन सेवन, आंसर क्या हो जाएगा eight upon seven. Third number क्या है, minus six hundred eighty six upon minus two thousand six hundred sixty two. इसमें क्या है, पहले माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, फिर क्या करेंगे, अब इसको हम लोग इजी बनाने के लिए ऐसे भी हम लोग इसका एलसीएम फाइंड कर सकते हैं, लेकिन इजी फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, इसका लास्ट डिजिट क्या है सिक्स और इसका लास्ट डिजिट क्या है टू, तो दोनों को पहले टू से डिवाइड करेंगे। टू से डिवाइड करें तो क्या करेगा, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू। सिंपल फॉर्म में आ गया। अब इनका एलसीएम फाइंड करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व किए, क्या आ रहा है seven into seven into seven, ठीक है, और ये eleven into eleven into eleven. अब इसको किस फॉर्म में लिख देंगे, seven cube upon eleven cube. ये हो गया दोनों का, देखो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का क्यूब क्या है, एक्सपोनेंट क्या है, इक्वल है, इसलिए होल के फॉर्म में लिख दिए। ये क्यूब और ये क्यूब रूट कैंसिल हो गया, क्या आएगा सेवन अपॉन इलेवन, तो सेवन अपॉन इलेवन क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। ठीक है, बहुत ईजी। इसमें क्या करना है, पहले हम लोग को इसका रफ एरिया में या फिर यहाँ पे भी आप लोग क्या कर सकते हैं, पहले प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद थ्री थ्री का पेयर बनाना है, थ्री का जब पेयर बन जाएगा फिर क्यूब के फॉर्म में लिख लिए, और फिर क्यूब और क्यूब रूट कैंसिल हो जाएगा, फिर जो आंसर आएगा वो हमारा फाइनल आंसर है। अब देखो फिफ्थ नंबर क्या है, by which smallest number must five thousand four hundred be divide multiplied to make it a perfect cube. अब हम लोग को स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है जिसको हम लोग फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये परफेक्ट क्यूब बनेगा। ये परफेक्ट क्यूब नहीं है, इसको परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए हम लोग को स्मॉलेस्ट नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो किससे करेंगे, इसके लिए क्या करेंगे, पहले इसको हम लोग क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसका प्राइम फैक्टर फाइंड करेंगे। ठीक है, prime factor of five thousand four hundred. तो पहले हम लोग यहाँ सॉल्व किए। अब इसका क्या करना है, पहले हम लोग पेयर बनाएंगे, थ्री थ्री का पेयर बनेगा, वन टू, किस कौन लेफ्ट आउट रह गया, फाइव इंटू फाइव। इसमें ये थ्री का पेयर कंप्लीट नहीं हुआ, तो on grouping the factors we find five into five is left out, क्योंकि ये कंप्लीट नहीं हुआ। पेयर हम लोग को थ्री का बनाना है, ये ओनली क्या है टू नंबर्स हैं, तो ये हमारे पास अभी फ्री रह गया। तो अब क्या करेंगे, so if we multiplied five thousand four hundred by किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव, फाइव से अगर मल्टीप्लाई करेंगे, देखो यहाँ पे क्या है, पेयर कितने का बनता है, थ्री का, ठीक है, इसमें से टू नंबर्स हमारे पास ऑलरेडी हैं। कितने नंबर नहीं है? ओनली वन फाइव। तो हमने किससे मल्टीप्लाई करेंगे? फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पेयर कंप्लीट हो जाएगा। फाइव से मल्टीप्लाई कर दिए, फाइव जीरो जा जीरो, फाइव जीरो जा जीरो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, जीरो टू आ गया कैरी, फाइव फाइव जा twenty five plus two twenty seven. तो आंसर क्या आ रहा है? Twenty seven thousand. Twenty seven thousand क्या है? परफेक्ट क्यूब। अब हम लोग इसको सॉल्व करके देख लेते हैं ये परफेक्ट क्यूब है या नहीं। कैसे चेक करेंगे? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का प्राइम फैक्टर फाइंड कर लेंगे। जीरो टू से करते हैं, ठीक है, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, टू जीरो जा जीरो, टू जीरो जा जीरो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिफ्टीन हुआ, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन, टू जीरो जा जीरो, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन। अब किससे करेंगे? फाइव से, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। अब थ्री से करेंगे, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री। अब देखो पेयर कंप्लीट हो रहा है, थ्री इंटू थ्री का पेयर कंप्लीट हुआ, टू का भी पेयर कंप्लीट हुआ और यहाँ पे अब फाइव का भी कंप्लीट हुआ। इसका मतलब ये क्या है? परफेक्ट क्यूब है, ठीक है ना। सो आंसर क्या होगा? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। और इसका स्मॉलेस्ट नंबर क्या आ रहा है? Smallest number is five. Multiply, यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोला था? Be multiplied to make it a perfect cube. Smallest number multiplied, smallest number हमारा क्या है? फाइव। और परफेक्ट क्यूब किसका बनेगा? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो बस इसमें यही करना है। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? Find the smallest number by which sixteen thousand three hundred eighty four be divided so that the quotient may be a perfect cube. अभी देखो इसमें क्या बोला था? स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना था जिसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो परफेक्ट क्यूब बनता। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या करना है? हम लोग ऐसे स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है जिसको हम लोग इस नंबर से क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे, तो इसका जो क्वोशेंट आएगा वो क्या होगा? परफेक्ट क्यूब। इसमें भी क्या करेंगे, पहले हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको प्राइम फैक्टर पहले फाइंड करेंगे, ठीक है। प्राइम फैक्टर फाइंड किए। अब इसका नेक्स्ट में क्या करना है, पहले हम लोग को इसका पेयर बनाना है। थ्री थ्री का पेयर बनाएंगे, वन टू थ्री फोर। देखो इसके लिए क्या है, सिंगल टू रह गया, अभी इसमें हम लोग का कंप्लीट नहीं हुआ, तो क्या लिखेंगे, we observe that prime factor two, ठीक है, two does not form a pair cube. Cube का पेयर नहीं बन रहा है, किसका, टू का।
तो अब क्या लिखेंगे? Therefore we must divided the number by two into two so that the quotient become a perfect cube. अब हम लोग यहाँ पे लेफ्ट आउट नंबर कौन कौन सा है? टू इंटू टू। तो इन दोनों से हम लोग इस नंबर को क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे। तो जो क्वोशेंट है वो क्या होगा? Perfect cube. Two into two क्या हो जाएगा? फोर। तो quotient become a perfect cube. Two into two four. Four से डिवाइड किए, फोर से डिवाइड किए तो आंसर क्या आ रहा है? Four thousand ninety six. Now each prime factor occur in pair, therefore the required smallest number. Smallest number क्या है? स्मॉलेस्ट नंबर हमारा क्या है? फोर, जिससे हम लोग डिवाइड किए। अब तो आंसर हमारा परफेक्ट क्यूब कौन सा बन रहा है? Four thousand nine hundred, sorry four thousand ninety six. अब इसका देखो पेयर बन रहा है यानी कंप्लीट, वन टू थ्री फोर। इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं two into two into two into two, four times हुआ, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। ठीक है, तो ये किसका परफेक्ट क्यूब है? फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स। ये किसका क्यूब रूट है? सिक्सटीन का ये परफेक्ट क्यूब रूट है। देखो यहाँ पे हम लोग सॉल्व करके इसका पहले प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसका हम लोग सॉल्व किए तो इसका पेयर बन रहा है यानी one two three four complete हो रहा है। इसका स्मॉलेस्ट डिवाइडेड नंबर क्या होगा? स्मॉलेस्ट नंबर फोर और परफेक्ट क्यूब क्वोशेंट क्या है? फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। लास्ट क्या है seven number, find the cube root of the following number through estimation. ठीक है, अब एस्टिमेशन के थ्रू हम लोग को इस नंबर का क्या फाइंड करना है? क्यूब रूट, एस्टिमेशन मेथड के थ्रू। तो अब इसमें क्या करेंगे, देखो यहाँ पे पहले रूल देख लो क्या है, cube root of number through estimation. Step one क्या करना है, start making the group of three digit starting from the right most digit of the number. First step में हम लोग को क्या करना है, जो भी नंबर हम लोग को दिया है जिसका भी हम लोग को एस्टिमेशन वैल्यू फाइंड करना है, इसमें क्या करेंगे, फर्स्ट में हम लोग इसका थ्री थ्री का ग्रुप बनाएंगे और किस साइड से स्टार्ट करना है, यूनिट प्लेस से ग्रुप बनाना स्टार्ट करना है। तो इस साइड से हम लोग ग्रुप बनाना स्टार्ट करते हैं थ्री का, तो कौन कौन सा बनेगा, four two and eight, eight hundred twenty four. Second group क्या बना, one and three, thirteen. Next step में क्या करेंगे, स्टेप टू में from the first group, first group क्या बना हमारा एट हंड्रेड ट्वेंटी फोर, क्योंकि हम लोग को यूनिट प्लेस से ग्रुप बनाना स्टार्ट करना है। Take the digit from ones place, जो वंस प्लेस में डिजिट हम लोग उसको लेंगे, तो वंस प्लेस में कौन सा डिजिट है, फोर है। फोर ले लिए। Which will be the one digit in the cube root of the given number अब हम लोग को ऐसा नंबर लेना है जिसको हम लोग क्या क्यूब मतलब थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो फिर से उसके प्लेस में क्या आना चाहिए? फोर तो यहाँ क्या फोर फोर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? फोर फोर जा सिक्सटीन सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर इसके भी यूनिट प्लेस में क्या आ रहा है? फोर वंस प्लेस में फोर आ रहा है। तो इसका भी एस्टिमेशन वैल्यू में इन तीनों का हम लोग क्या ले लिए? प्लेस फोर ठीक है? थर्ड में क्या करें? Now take other group other group क्या था? थर्टीन था। सेकंड ग्रुप क्या था? थर्टीन थर्टीन लिए we know that thirteen को देखो सेंटर में लिखेंगे। लास्ट चैप्टर में स्क्वायर रूट का एस्टिमेशन भी इसी टाइप से फाइंड किया। थर्टीन लिखे। अब थर्टीन से स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट हम लोग नियरेस्ट नंबर लेंगे। क्या है? ट्वेंटी सेवन एंड एट ये दोनों क्या है? एट और ट्वेंटी सेवन क्या है? परफेक्ट क्यूब ट्वेंटी सेवन किसका परफेक्ट क्यूब रूट है? थ्री का। और एट किसका है? टू का। लिख ले। इसका मतलब जो थर्टीन है वो टू और थ्री के सेंटर के ही कोई नंबर का है। तो अब क्या करेंगे? So we take ones place of the smallest smaller number is it two as the tens place of the required cube root देखो, यहाँ टू और थ्री टू और थ्री में स्मॉलेस्ट नंबर क्या है? टू तो इसीलिए हम लोग टेंस प्लेस में क्या ले लेंगे? टू तो हम लोग वंस प्लेस में क्या लिए थे? फोर और टेंस प्लेस में क्या लिए? टू तो नंबर क्या बना? ट्वेंटी फोर इसका मतलब thirteen thousand eight hundred twenty four इसका परफेक्ट क्यूब क्या बनेगा? ट्वेंटी फोर ये ट्वेंटी फोर का परफेक्ट क्यूब है। अब हम लोग चैप WORKSHEET से सॉल्व करते हैं तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखो यहाँ क्वेश्चन क्या है? Find the cube root of the following number through estimation. First क्या है? Ten thousand six hundred forty eight. पहले इसका क्या करेंगे? ग्रुप बनाएंगे, ठीक है। The number number of digit in ten thousand six hundred forty eight. इसमें कितने नंबर्स है? One two three four five. तो आर क्या है? फाइव। फाइव नंबर्स हैं। स्टेप वन क्या करना है? Make group of three digit starting from unit place digit. Unit place से हम लोग को इसका ग्रुप बनाना स्टार्ट करना है, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट ग्रुप और ये second group, first group second group, ठीक है। फर्स्ट ग्रुप क्या है? Six hundred forty eight. Unit digit क्या है? एट, ठीक है। तो एट का हम अब हम लोग कौन से नंबर को लिखेंगे जिसको हम लोग थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो यूनिट प्लेस में एट आए, तो किसमें आएगा? Two into two into two, two two जा फोर, फोर टू जा एट, इसीलिए हम लोग क्या लिए? टू क्यूब, ठीक है। तो इसका यूनिट प्लेस वंस प्लेस में क्या हो जाएगा? टू। अब थर्ड स्टेप क्या है? सेकंड ग्रुप। अब सेकंड ग्रुप लिए, सेकंड ग्रुप क्या था? टेन, टेन ले लिए, ठीक है। अब टेन का हम लोग को नियरेस्ट क्या स्मॉलेस्ट नंबर और ग्रेटर नंबर फाइंड करना है, तो क्या ले लिए? Three square two square. Three square क्यों लिए? Three into three into three, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। और स्मॉलेस्ट में क्या लिए? Two into two into two, two two जा फोर, फोर टू जा एट। तो क्या हो रहा है? Eight is less than ten, ten is less than twenty seven. तो इसका बेसिक नंबर क्या है? Two and three. Tens place digit two, two क्यों लिया? क्योंकि हम लोग को स्मॉलर नंबर लेना था, ठीक है, स्मॉलेस्ट नंबर टू, तो टेंस प्लेस में हम लोग क्या लेंगे? टू, ठीक है। तब देखो टेंस प्लेस में क्या लिख लिए? टू। वंस प्लेस भी हम लोग क्या फाइंड किए थे? टू। तो आंसर क्या आ जाएगा? ट्वेंटी टू। बहुत ईजी है, फर्स्ट नंबर हो गया। अब देखो सेकंड नंबर सॉल्व करते हैं, fifteen thousand six hundred twenty five, ठीक है। इसमें भी क्या करेंगे, पहले यूनिट प्लेस से ग्रुप बनाएंगे। ये हो गया फर्स्ट ग्रुप, ये हो गया सेकंड ग्रुप, ठीक है। फर्स्ट ग्रुप का यूनिट डिजिट क्या है? फाइव, ठीक है, फाइव है। Which can be obtained by the cube of number having unit place digit as five. अब हम लोग इसका फाइव का क्यूब रूट निकालेंगे तो क्या आ रहा है? वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। इसका निकाले तो लास्ट डिजिट क्या रहा? फाइव। तो अब हम लोग क्या करेंगे, five at the unit place, five को हम लोग क्या ले लेंगे? यूनिट प्लेस में, ठीक है। वंस प्लेस का क्या हम लोग को मिला? फाइव, ठीक है। अब देखो ग्रुप क्यों बनाते हैं, ग्रुप का मतलब क्या है कि ये दो, देखो यहाँ पे दो ग्रुप बना, यानी कि इसका जो भी हम लोग क्यूब रूट निकालेंगे उसमें वो टू डिजिट में आंसर होगा। बाई चांस ये थ्री ग्रुप बनता, ठीक है, first second and third, three group बनता, इसका मतलब ये इसका आंसर क्या होता, थ्री डिजिट में फाइंड होता है, इसलिए ग्रुप बनाते हैं, ठीक है। तो यूनिट प्लेस पे क्या आ गया? फाइव। अब टेंस प्लेस फाइंड करना है। सेकेंड ग्रुप क्या है हमारा? फिफ्टीन। अब फिफ्टीन के हम लोग को नियरेस्ट क्या है, smaller and greater number find करेंगे, तो क्या है? Two and three. Two cube क्या होता है? Eight, and three cube is twenty seven. Eight is less than fifteen is less than twenty seven. अब हम लोग को क्या करना है, स्मॉलेस्ट नंबर इसमें से हम लोग को ले लेना है। तो स्मॉलेस्ट नंबर क्या है? टू। तो टेंस प्लेस में क्या होगा? डिजिट टू, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, टेंस प्लेस में टू ले लिए, यूनिट प्लेस क्या है? Five. Answer is twenty five. अब देखो third number, third number answer क्या है? One lakh ten thousand five hundred ninety two. Step one क्या है, फ्रॉम the, देखो ये क्या है, ईजीएस्ट फॉर्म में मैं लिख, नोट्स में लिखने या एग्जाम में लिखने का बताई हूँ, और अगर बुक के अकॉर्डिंग चलोगे तो इस टाइप से लिखना है। तो आप लोग को जो भी मेथड ईजी लगे उस मेथड में आप लोग लिखिएगा, इसलिए मैं दोनों मेथड में बताई हूँ। स्टार्टिंग में ईजी था, अब ये बुक में जो एग्जाम्पल दिया उस फॉर्म में है, ठीक है। From the group of this digit starting from the right most digit of, अब इसका राइट साइड से हम लोग ग्रुप बनाना स्टार्ट किया, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट ग्रुप, ये हो गया सेकंड ग्रुप, ठीक है। फर्स्ट में हम लोग को क्या करना है, फर्स्ट ग्रुप लेना है। Let us consider the first group 592, it has two in its ones place. इसके वंस प्लेस में क्या है, वंस प्लेस में टू है, तो in its ones place now eight cube, eight cube करेंगे। देखो अगर हम लोग एट का क्यूब करते हैं, एट एट जा सिक्सटी फोर है। सिक्सटी फोर एट जा क्या होता है? फाइव हंड्रेड ट्वेल्व तो हम लोग एट क्यूब ले रहे हैं तो वंस प्लेस में हम लोग को अगेन क्या मिल रहा है? टू यहाँ पे भी टू यहाँ पे भी टू हम लोग को ऐसे डिजिट लेना है जिसके क्यूब निकालें तो वंस प्लेस में क्या है? टू इसलिए हम लोग क्या ले लिए? Eight cube so five hundred twelve also has two in its place इस प्लेस में क्या है? Two so this give the number at ones place of the required cube root ठीक है? तो हम लोग इसके वंस प्लेस में कौन सा नंबर लेंगे? वंस प्लेस में एट होगा नंबर ठीक है? वंस प्लेस के लिए हम लोग नंबर क्या फाइंड किए? एट अब हम लोग को टेंस प्लेस फाइंड करना है। तो अब क्या हो जाएगा? Now consider the second group second group क्या था? वन हंड्रेड टेन अब वन हंड्रेड टेन के nearest smallest and greatest number लेंगे। तो स्मॉलेस्ट में क्या है? Cube root perfect cube root क्या है? Sixty four and one hundred twenty five sixty four किसका परफेक्ट क्यूब रूट है? फोर का और one hundred twenty five five का। अब इन दोनों में हम लोग क्या लेना है? स्मॉलर नंबर लेना है। So the smaller number between four and five is four four और फाइव में स्मॉलर नंबर क्या है? फोर है। तो हम लोग फोर ले लिया। Which qualifies for the tens place four क्या है? क्वालिफाई किसके लिए करा है? टेंस प्लेस के लिए। इसका मतलब टेंस प्लेस में हम लोग क्या लिखेंगे? फोर टेंस प्लेस में फोर ले लिया और वंस प्लेस हम लोग स्टेप नंबर टू में फाइंड किया था, क्या था? Eight so answer is forty eight answer क्या हो जाएगा? फोर्टी एट ये एस्टिमेशन वैल्यू है, ठीक है? अब देखो यहाँ फोर्थ लास्ट नंबर क्या है? Ninety one thousand one hundred twenty five first step में क्या करेंगे? ग्रुप बनाएँगे, ठीक है? ये हो गया फ़र्स्ट ग्रुप ये हो गया सेकंड ग्रुप ठीक है? ग्रुप स्टार्टिंग किस प्लेस से करना है? यूनिट प्लेस से। ग्रुप बना लिए। सेकंड में क्या करना है? अब हम लोग को इसका जो लास्ट डिजिट है, क्या है? फाइव तो अब हम लोग को ऐसा कोई भी क्यूब रूट लेना है जिसको हम लोग मल्टीप्लाई करें तो उसका भी यूनिट प्लेस में क्या है? फाइव तो फाइव को फाइव थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा? वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव इसके भी यूनिट प्लेस में क्या आ रहा है? फाइव तो हम लोग यूनिट प्लेस में क्या लेंगे? Five so this give the number at ones place of the required cube is क्या लेंगे यूनिट प्लेस में? फाइव थर्ड नंबर क्या है? Now consider the second group is ninety one second group हमारा क्या है? नाइन्टी वन है। तो अब सेकंड ग्रुप लेकर के सॉल्व करेंगे। सेकंड ग्रुप में हम लोग को क्या करना होता है? स्मॉल नियरेस्ट स्मॉलेस्ट नंबर और ग्रेटर नंबर लेते हैं। ठीक है, जो नाइन्टी वन के स्मॉलेस्ट सॉरी नियरेस्ट हो तो नियरेस्ट में क्या है? Sixty four and one hundred twenty four. Sixty four किसका क्यूब रूट है? फोर और one hundred twenty five five का, ठीक है? So the smallest number between four and five is four. इन दोनों में फोर और फाइव में स्मॉलर नंबर क्या है? फोर है। तो अब हम लोग टेंस प्लेस में क्या ले लेंगे? फोर। टेंस प्लेस में फोर ले लिए और यूनिट प्लेस में क्या है? वंस प्लेस में हम क्या फाइंड किए थे? फाइव। तो आंसर क्या आ जाएगा? फोर्टी five. तो इस टाइप से ही हम लोग को एस्टिमेशन वैल्यू फाइंड करना है। तो आप लोग को ये एग्जाम्पल वाला इजी लगे तो आप लोग इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, या फिर ये शॉर्टकट फॉर्म में अच्छा लगा तो ये भी, ठीक है। तो WORKSHEET 2 हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग value based question and brain teaser complete करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.